कनिष्ठ सहायक के मित्रों तो कनिष्ठ सहायक के चयनित छात्र पहुँच चुके हैं आयोग के दरवाजे में और इतने बार चले गए। देखो, पिछली बार रेनकोट पहन के गए थे भीगते हुए और आज कड़क धूप में बैठे हुए केवल इसलिए कि भर्ती समय पे हो जाए। इतने समय में तो देखो भगवान भी खुश हो जाता अगर इतने बार उसके हम दरवाजे पे पहुँचते। लेकिन यहाँ आयोग जो है इस तरीके से टालम टोल मचा रहा है बस कि जाते हैं तो बोलता है दो दिन, तीन दिन, नेक्स्ट वीक, और फिर मैसेज आ जाता है कि अभी टेक्निकल प्रॉब्लम, फिर नेक्स्ट वीक। तो ये इस तरीके से कहीं ना कहीं बेवकूफ़ बना रहे हैं बार बार। तो हमें जो है रिज़ल्ट आज ही चाहिए, क्योंकि यही डेडलाइन एक दी गई थी सभी के द्वारा कि बीस तारीख जो डेडलाइन थी कि इस समय आना ही है कनिष्ठ सहायक का। और अगर ये रिज़ल्ट अभी नहीं आता तो देखो दोस्तों फिर ये <clears throat> अगर वीडियो पटवारी के बाद है तो आपको पता है फिर दिक्कत हो जाएगी, फिर ये भर्ती इस साल भी कराना काफ़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि उसमें से सेलेक्टेड स्टूडेंट के नाम अगर हटाए जाते हैं फिर वो कितनी लंबी प्रोसेस है। जो आयोग अभी रिजल्ट नहीं निकाल पा रहा है नॉर्मल, वो क्या नाम हटाएगा, क्या जोड़ेगा, क्या करेगा वो बताओ। तो इसलिए हमें जो है रिजल्ट आज ही चाहिए। बहुत समय से पहले से इंतज़ार हो चुका है। तीस जून को कहा गया था दो तीन दिन, फिर दो बार तीन बार बोला नेक्स्ट वीक, तो ये समय हो चुका है पूरा। इसलिए जो भी कनिष्ठ सहायक के चयनित चाहते हैं कि रिजल्ट आए, उसको पोस्ट को भी शेयर करो और फेसबुक में भी जो ग्रुप में जुड़े हुए हैं वहाँ पे भी कमेंट करो, क्योंकि जो आयोग से जुड़े भी व्यक्ति हैं सभी वो भी फेसबुक को पढ़ते हैं, है ना, देखते हैं। तो वहाँ पे भी कमेंट करो और इस पोस्ट को भी ज़्यादातर अपने साथियों तक पहुँचाओ जो भी कनिष्ठ सहायक वाले हमारे चयनित छात्र हैं चाहते हैं। ठीक है, तो देखो किसी भी मौसम परिस्थिति का ये नहीं देखा जाता है कि हमें हर परिस्थिति में वो बैठे हुए है ना। और एक आयोग है कि जो एक निर्मम इसकी तरह है कि बिल्कुल दया नहीं है, ये नहीं देख रहा है कि यार लोग दूर दूर से आके अपना सब काम धंधा छोड़ के यहाँ पे आ रहे हैं, लेकिन मैं रिजल्ट निकाल दूँ इनका जो वादा किया था उसे प्राथमिकता से करूँ। अब तुम वीडियो की स्कैनिंग में लगे हो ओएमआर में, अब तुम वीडियो का रिजल्ट बना दो, लेकिन तुम वो भर्ती नहीं करोगे जिसमें चार साल होने वाले हैं, उसे तुम पंचवर्षीय बना के छोड़ोगे मतलब। तो ये क्या हठ धर्मिता है, इसका तो कोई लॉजिक नहीं है। आज तक सबसे ज़्यादा जो संयम से रहे छात्र वो कनिष्ठ सहायक के ही थे। एलटी वालों ने तो तुम्हें पता है पहले दिन ही पुतला फूका था, ठीक है, ऐसा कोई एग्रेशन कनिष्ठ सहायक वालों ने नहीं दिखाया, सबसे शराफत से रहे। तो इनके साथ आज ये स्थिति हो चुकी है कि ये कहीं का नहीं रहे। एक बार कहावत होती है ना कि कहीं के नहीं रहे, अब इधर भटक रहे उधर भटक रहे, लेकिन मिल कुछ नहीं रहा है। तो अभी भी हम अपने उसी तरीके से आगे बढ़ रहे हैं कि संयमपूर्ण तरीके से हम चाहते हैं आयोग इस काम को कर दे और हमारे भी, हमारे लिए भी जो अच्छा रहे और वो सभी के लिए अच्छा रहे तरीका। तो आयोग को आज ही हम, आयोग से आज ही रिजल्ट की हम मांग कर रहे हैं, ठीक है। जब हम आज बोलेंगे तब कम से कम ये कल देगा, है ना। तो दोस्तों सभी जो है चयनित एकजुट रहो, सपोर्ट करो। और ये आप तस्वीरों में देख रहे हो कि किस तरीके से बार बार जो है वही छात्र वहाँ पर पहुँच रहे हैं, अपना समय दे रहे हैं महत्वपूर्ण। तो आयोग को थोड़ा सा सोचना भी चाहिए कि क्यों ऐसा केवल कनिष्ठ सहायक वालों ने ऐसा क्या पाप कर दिया। सभी भर्तियाँ स्टेप बाय स्टेप क्लियर हो रही हैं आयोग से, तो इसी भर्ती को क्यों अटकाया जा रहा है, आखिर क्यों इसे लंबित कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अभी इतना ही कहना है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।